दोस्तों, किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि ज़िंदगी में अच्छी बात पढ़ने की आदत हो तो अच्छी बात करने की आदत अपने आप बन जाती है। तो नमस्कार दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले मेरा नाम जान लीजिए। मेरा नाम है santosh kumar और santosh sathi YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, आज के दिन प्रतिदिन में कुछ ऐसा होता है, करियर में कुछ ऐसा होता है कि हम कहीं गुस्से में झुंझलाकर या कुछ यूँ ही ऐसे शब्द बोल जाते हैं कि हमें जो शब्द नहीं कहना चाहिए, नहीं बोलना चाहिए, ऐसा हमारे साथ होता है। तो इसी बात को लेकर मैं एक आपके सामने कहानी शेयर कर रहा हूँ। उस कहानी से जो सीख मिलेगी दोस्तों, उसको आप हमेशा आपके पास में गांठ बांध कर रखिएगा। तो दोस्तों, कहानी है एक किसान की। जहाँ एक किसान रहता था, उसने एक दिन एक अपने पड़ोसी को कुछ भला बुरा कह दिया। उसके बाद उसको एहसास हुआ, उसको कष्ट हुआ। वो एक महात्मा जी के पास पहुँचे, जहाँ महात्मा जी को पूछा कि महात्मा जी, मैंने मेरे पड़ोसी को कुछ भले शब्द बुरे शब्द कह दिए हैं, अब उनको वापस लेने के कुछ उपाय बताइए। तो महात्मा जी ने क्या कहा कि आप पंखटे इकट्ठे करिए और पंख बाजार के बीच में रखे आइए, जहाँ चौराहा लगता है। तो वैसा ही किया किसान ने, पंख इकट्ठी की और बाजार में गए और जहाँ बाजार में चौराहा लगता वहाँ बीच में रखे आ गए। वापिस आए महात्मा के पास और पूछा, तो महात्मा ने कहा अब जाइए आप, जहाँ आप पंख रखे आए हो वहाँ से वो वापस उठा के लाइए मेरे पास। किसान वहाँ से रवाना हुआ, गया बाजार। जो पंख थी वो तो उड़ चुकी थी, वहाँ पे नहीं थी। किसान खाली हाथ संत के पास पहुँचा, महात्मा के पास पहुँचा। अब महात्मा जी ने कहा कि यही बात होती है, आप गलत शब्द बोल तो जाते हो, लेकिन कभी भी चाहकर भी वापिस नहीं होते हैं, वापिस नहीं आते हैं। तो यही बात होती है दोस्तों, आपके जीवन में कुछ गलत शब्द बोलने से पहले सोचिए जरूर। अगर हम गलत शब्द बोलते हैं दोस्तों तो सामने वाले को कष्ट जरूर होता है, लेकिन बाद में हमें एहसास होता है, हमें कष्ट पहुंचाता है वो कि हम गलत बोल गए, और चाहकर भी हम उन शब्दों को कभी वापस नहीं ले सकते। तो जहाँ दोस्तों हम कष्ट हुए हमें, तो वहाँ हमें बोलने की कहाँ जरूरत है, वहाँ पे हम चुप ही सही है। तो इस कहानी से मैं आपको दोस्तों यही शिक्षा देना चाहता था। कैसी लगी मेरी कहानी कमेंट में ज़रूर बताना और आगे शेयर जरूर करना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना और अगली कहानी।